हाल ही में क्वाड की बैठक शुरू होने जा रही है, जहां सभी सदस्य देशों का ही प्रतिनिधित्व करने के लिए हिस्सा लेने मंत्री पहुंच रहे हैं। तो वहीं भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर भी क्वाड की बैठक में ही हिस्सा लेंगे। आपको बता दें कि इस दौरान ही उनकी ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन, ऑस्ट्रेलिया के विदेश मंत्री मॉरिस पाइने और जापान के विदेश मंत्री योशिमासा हयाशी और अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन से मुलाकात होगी। क्वाड की चौथी बैठक से पहले सभी का एक फोटो सेशन भी हुआ है। इस बैठक से दो दिन पहले ही चीन ने इसको लेकर सहयोगी देशों पर जमकर कोसा है और चीन का आरोप है कि इसके सहयोगी देश क्षेत्रीय देशों के बीच खाई बनना चाहते हैं। चीन की तरफ से ये कहा गया है कि ये गठबंधन दरअसल उसके पड़ोसी देशों के बीच टकराव पैदा करने के लिए बनाया गया है। अमेरिका को आड़े हाथों लेते हुए चीन के विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता का कहना है कि लोकतांत्रिक मूल्यों के नाम पर ही एक रेखा खींचकर उनके खिलाफ छोटे-छोटे दल या गठबंधन बना रहे हैं। और चीनी विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता झाओ लिजियान ने बेहद स्पष्ट शब्दों में कह दिया है कि इस तरह के किसी भी गठबंधन के खिलाफ हैं। उन्होंने ये भी कहा कि शीत युद्ध के मानसिकता को त्यागना ही बेहतर है। साथ ही अमेरिका को ऐसी कोशिशें नहीं करनी चाहिए जिससे उनके पड़ोसी देशों के बीच किसी भी तरह की दरार बने और तनाव का कारण बने। चीन का कहना है कि अमेरिका को शांति और स्थिरता के लिए काम करना चाहिए। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए पहले चरण के मतदान में गुरुवार को खत्म हो गया और इस दौरान मथुरा के बलदेव विधानसभा क्षेत्र के महावन कस्बे के शाहपुर मतदान केंद्र पर वोट डालकर बाहर निकलते ही एक बुजुर्ग की अचानक मौत हो गई। बुजुर्ग की मौत के पोलिंग बूथ पर ही हड़कंप मच गया। आनन फानन में पुलिस और प्रशासनिक अधिकारी मौके पर पहुंच गए। महावन क्षेत्र के ही पुलिस उपाध्यक्ष रविकांत पाराशर ने बताया है कि नगला पिपरी निवासी इकहत्तर साल के नथनी लाल बघेल दोपहर को ही अपने भतीजे राकेश के साथ मतदान करने गए हुए थे और वोट डालकर बाहर निकले ही अचानक गश खाकर ही गिर पड़े। उन्हें तुरंत अस्पताल ले जाया गया, जहां चिकित्सकों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। चिकित्सकों ने उन्हें सामान्य मौत बताया है। पुलिस ने बुजुर्ग को परिजनों को पोस्टमार्टम कराए जाने की भी बात कही है और इसके साथ ही उन्होंने इनकार कर दिया। इसके बाद परिजनों को शव सौंप दिया गया। देर शाम बघेल के ही परिजन ने उनका अंतिम संस्कार कर दिया।